ड्राइविंग लाइसेंस, लर्निंग लाइसेंस या फ्री ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से जुड़े ऐसे तमाम काम जिसके लिए आपको सरकारी कार्यालियों के चक्कर काटने पड़ते थे अब ये काम असान हो गए है, यानि कि आप घर बैट कर इन सब कामों को निप्टा सकते हैं, जिसके लिए आपको दफ्तर जाना पड़ता था, लंबी-लंबी लाइनों में लगना पड़ता था, इसके लिए आपको चाहिए आपका अधार कार्ट, और मान लेजिए अगर आपक इस authentication service launch की है जिसका सीधे तोर पर मतलब ये है कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से जुड़े जितने भी काम चाहे वो आपकी गाड़ी का registration करवाना हो driving license या फिर learning license बनवाना हो ऐसे तमाम काम आप अपने घर पर बैठ कर ही अधार काड़ के जरीए कर सकते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि इसके जरीए आप कौन-कौन सी services अवेल कर सकते हैं कुल मिलाकर 18 इसी services हैं जिनको आप इस portal पर जाकर अवेल कर सकते हैं जिसमें learning license है, license का renewal है, duplicate driving license बनवाना है, driving license पर पता बदलवाना है international driving permit अगर आपको लेना है, तब भी आप इस portal पर जाकर अधार काड़ के जरीए permit ले सकते हैं तो ये तमाम इस तरह की चीज़ें जिसमें कुल मिलाकर 18 services हैं, जिसको आप इस portal पर जाकर घर बैठे online अवेल कर सकते हैं तीन मार्च को 2021 को मौर्ट की notification जारी हुई है, जिसमें उन्होंने अधार authentication, यानि कि अधार verification के तुरू 18 services को completely online किया है जिसमें जो citizen है, उसको ना बार-बार RTU office आने की जुरत नहीं है और जिनके पास अधार number है, अधार card है, वो इसको अवेल कर सकते हैं और जिनके पास अधार card अभी जिनका इन process है, वो अपनी जो अधार enrollment receipt है उसके basis पे इन 18 services को अवेल कर सकते हैं, बिचर completely contactless and the system is seamless तो इसमें 18 services में जो services शामिल हैं, उसमें learner's license है, renewal of license है जिसमें कोई भी competence, driving competence test की जुरुत नहीं है वो वाला renewal और hypothecation, RC का removal, addition, duplicate RC, duplicate deal इस तरह से 18 services शामिल है, application for अपना new RC in a fully built up body तो ये सब उसमें शामिल है, देखें आम जनता के लिए जो इसका benefit है वो ये है कि उनको बार बार RTO दफ्तर नहीं आना पड़ेगा, वो घर बैठे, बिना RTO दफ्तर आये अपना काम कर सकते हैं किसी भी mediator की जुरुत नहीं है, ये एक good governance की और सरकार का बहुत अच्छा कदम है और RTO विभाग को ये फायदा होगा कि इससे RTO offices में रश कम होगा, जिससे good governance को हम बढ़ावा दे सकेंगे